असलाम अलेकूं दियर स्टुडेंस आरेडी एक वीडियो में ने बनाया था जिसमें वहां पे डिसकस किया वह आरेड़ी उस वीडियो में मैं डिस्कस किया था तो आज फिर से में एक सेपरेट वीडियो बना रहाँ जिसमें आल से मैं वही चीज फिर से रिपीट यहां पर करेंगे तो आधिए स्टार्ट करते हैं एटो कि अहां यहां पर डेमो के लिए मेंने बच्चे का एकान लोग-इन किया है पहले आपको क्या करना है अधिति कि आप शुब्स कि अबोदी करना है एड दें यहां यहां पर मैंने एकजमडल के लिए शोशल साइंस में एक assignment work क्रेट किया है your purpose के लिए तो मैं सुचल साइंस करता हूं यहां पर देख सकते हो आउटलाइन मैप्लाइब करोगे सब्सक्राइब करते हम आप इस पर कป lakonbacks तो यह 5 जनवरी 2022 ट्वैल ओकुलार पे यह आपका है सब्मिशन डेट वीनिस पांच जनवरी 12 बज़े तक आपको इस एसाइमेंट को सब्मिट करना है अगर कोई एक बज़े करेगा 5 जनवरी फाय मदब कल एक बज़े करेगा तो वो एसाइमेंट यहाँ पे सब्मिट नहीं होगा तो जो यह एसाइमेंट वरुक यह पे है यह टाइम बॉंड़े है तो इसका आपको खया रखना पड़ेगा Just for example, यहाँ पर मैंने लिया एक student, अरहान अमीन, मैं repeat करता हूँ, अरहान अमीन का मैंने account लिया, यहाँ पर my classes में गया, demo purpose के लिए मैंने social science में create किया था, outline map आप जेहेंड के, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, नीचे है add work, तो teacher ने जो assignment यहाँ बेजा है, outline map आप जेहेंड क कि color करना है आपको, या आपको reverse या districts वगएरा, जो locations आपको map पर देनी है, वो teacher already यहाँ पर आपको describe, यहाँ पर आपको लिखके होगा, describe किया होगा कि इस चीज़ को, जो assignment में, आपको चीज़ यहाँ पर आपको, इस बच्चे ने जो है, जो teacher ने वहाँ से बेजा था, इस के बाद आपको, यहाँ पर दो option आएंगे, तो आप capture image पर click करोगे, and then मैं यहाँ पर यह capture image कर लेता हूँ, तो मैंने capture image किया, and done किया, यहाँ पर मैं इसका नाम देता हूँ, assignment work, आपको भी जो भी आप assignment work submit करोगे, आपको भी वैसी ऐसी same, जैसे मैंने नाम दिया, वैसी भ करता हूँ, जब मैं add करूँगा, यहाँ पर, now मुझे check करना है, cross check किये, जो मैंने assignment का capture किया, यहाँ पर image, वो assignment upload हुआ है, कि नहीं हुआ है, वो मैं cross check करूँगा, तो आपको simply, जो यह अप वाला arrow है, आप इस पर click करोगे, and यहाँ पर आप देख सकते हो, assignment work, यह मैंने इ check किया था, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, mark is done, ठीक है, तो यह यहाँ पर आपको done हो गया, that means, अब मैं teacher की जो, जहाँ पर मैंने assignment create किया था, अब मैं उस पर जाता हूँ, अरहान अमीन का, जो है, उसका submission हुआ है, assignment का, यहाँ पर मैं submission पर जाता हूँ, तो submission पर, जैसे अरहान अमीन है, अरहान अमीन का assignment already submit हुआ है, जो के अभी हमने उसकी app पर किया था, तो मैं simply इस पर click करूँगा, यहाँ पर आप देख सकते हो, assignment work जो मैंने नाम दिया था, इस पर मैं click करूँगा, already यही assignment जो है, वहाँ पर हमने send किया था teacher को, तो यहाँ पर मैं इसको feedback द देता हूँ, 5 out of 5, and save, ओके, तो RAD जो है, अरहान अमीन का assignment था, वो teacher के पास पहुंच गया, teacher ने assignment को देखा, और also teacher ने अरहान को feedback भी दिया, अब हम अरहान के account पे जाते हैं, जो भी teacher ने feedback दिया है, also हम चेक करते हैं, कि वो feedback अरहान को मिला है कि नहीं, तो simply मैं अरहान के account पे जाता हूँ, यहाँ पे मैं social science पे जाता हूँ, यहाँ पे मैं outline of math पे, देखिए, यहाँ पे आप submitted देख सकते हो, जब हम आप कर लेता है, view remarks, देखिए, very good, 5 out of 5, तो ऐसे आपको, अपना जो है, हर किसी class का, अपना अपनी my classes में, जो भी कोई class है, 5th है, 6th है, 7th है, LKJ, UKJ है, हर किसी को यह icon यहाँ पे show होगा, my classes, and आपको इसी class में जाना है, and then जो teacher ने आपको assignment work दिया होगा, आपको उसी respective subject में जाना है, respective class में जाना है, subject में जाना है, वहाँ पे click करके, वह assignment आप access कर सकते हो, and also उसको submit कर सकते हो, अगर in case किसी parent को को कोई problem technical problem आती है, तो हमारे IT section से बात कर सकता है, thank you so much, God bless you.